Post processing of drone data. इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम ये सीखने वाले हैं कि Image processing के बाद के क्या-क्या स्टेप्स होते हैं और ये प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट है और इस वजह से ये सीखना ज़रूरी हो जाता है। तो इस वीडियो सीरीज़ में हम सीखने वाले हैं different software for post processing. तो सबसे पहले ये सीखना समझना ज़रूरी है कि ये Post Processing होता क्या है। Post Processing यानी Image processing होने के बाद वो डेटा को यूज़ करके कई सारे डिफरेंट चीज़ों का ऑब्जर्वेशन किया जाता है, जैसे कि क्वालिटी चेक की जाती है, डिजिटाइजेशन किया जाता है, लेआउट डिज़ाइनिंग की जाती है, कंटूर लाइन जनरेशन किया जाता है, Volumetric Estimation. तो कई सारी चीज़ें हैं जो इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम सीखने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या-क्या टॉपिक्स इस वीडियो सीरीज़ में कवर होगा। तो सबसे पहला ये है कि different software for post processing, यानी Post Processing करने के कितने सारे सॉफ्टवेयर्स होते हैं। इसके बाद हम सीखेंगे सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन के बारे में। इसके बाद जानेंगे क्वालिटी चेक ऑफ ऑर्थोमोज़ैक। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि आपने पिक्स फोर डी पे जो, अ, ऑर्थोमोज़ैक जनरेट किया है उसकी क्वालिटी कैसी है, उस, अ, का क्वालिटी चेक करने का प्रोसेस क्या होता है, तो यहाँ पे हम वो क्वालिटी चेक का प्रोसेस सीखने वाले हैं। तो इसके बाद हम सीखेंगे कंटूर लाइन जनरेशन और स्मूथिंग के बारे में। कंटूर लाइन आप पिक्स फोर डी पे भी क्रिएट करते हो और आप थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस, अ, जो हम डिस्कस करेंगे आप यहाँ पे भी कर पाएँगे, लेकिन आप यहाँ पे कंटूर लाइन को स्मूथ कर सकते हो। तो कई सारी चीज़ें हैं, अ, जो हम जानेंगे। इसके बाद है Volumetric Estimation. ये एक्चुअली यूज़ होता है जैसे कि आपका जो मैपिंग, अ, होती है माइनिंग की, अ, या किसी भी स्टॉक पाइल की, तो उस जगह पे Volumetric Estimation किया जाता है। तो वो, वो भी हम इस, अ, अ, वीडियो सीरीज़ में कवर करेंगे। इसके बाद आता है DTM analysis, यानी कि जो हमने DTM यानी जो डिजिटल टेरेन मॉडल जनरेट किया था पिक्स फोर डी से, वो हम सीखेंगे कि उसकी एनालिसिस कैसे होती है। इसके बाद है 3D वीडियो रिकॉर्डिंग, जो हम DTM जनरेट करेंगे, अ, उसकी 3D, अ, कैसे वीडियो रिकॉर्डिंग की जाती है थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर में, वो हम जानेंगे। इसके बाद है डिजिटाइजेशन ऑफ ऑर्थोमोज़ैक मैप, यानी कि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट, अ, टॉपिक है जो कि, अ, बहुत सारे ड्रोन एप्लीकेशंस में यूज़ होते हैं और ये आउटपुट मांगा जाता है कि मैप को डिजिटाइज करके देना होता है। तो इसमें हम कवर करेंगे मैप डिजिटाइजेशंस के बारे में। इसके बाद आता है layout designing for printing of maps. जो मैप हम प्रिंट फॉर्मेट में देते हैं, जो पेपर में देते हैं, उसे लेआउट डिज़ाइनिंग करने सीखेंगे। इसके बाद जो लास्ट में आएगा वो है ORI यानी ऑर्थोमोज़ैक को A one size, A two size, A three size या ए फोर साइज़ के पेपर में कैसे प्रिंट निकाल के दें। तो ये सारी चीज़ें कवर होती हैं इस वीडियो ट्यूटोरियल में। तो चलिए शुरू करते हैं डिफरेंट टाइप ऑफ सॉफ्टवेयर से।
तो इसके लिए जैसा कि हमें पता है, सॉफ्टवेयर होते हैं Post Processing के global mapper, Arc G I S, Q G I S और पिक्स फोर डी सर्वे। ये जो चार टाइप के सॉफ्टवेयर्स हैं, इसके अलावा भी बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स हैं, बट कॉमनली ये चारों सॉफ्टवेयर यूज़ किए जाते हैं Post Processing के लिए। तो सबसे पहले हम जानेंगे ग्लोबल मैपर के बारे में। तो इस पूरे सीरीज़ में हम ग्लोबल मैपर को यूज़ करेंगे क्योंकि ये बहुत इजी टू यूज़ सॉफ्टवेयर है और बहुत इजीली आप इसे सीख भी सकते हैं। Arcgis में भी प्रिंटिंग ऑफ मैप्स क्या हम देखेंगे। QGIS एक फ्री यानी ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, वो फ्री सॉफ्टवेयर है, वो कोई भी यूज़ कर सकता है। Pix four D survey again paid software है, बट मैं आपको यहाँ पे ये भी सिखाऊंगा कि आप इसे फ्री में कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो हम शुरू करेंगे ग्लोबल मैपर से।